पुस्तक का नाम हमारे महान उत्तराधिकारी, लेखक पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य। ऑडियो टू। बच्चे पर माता पिता का प्रभाव। बच्चे के जीवन पर माता पिता के जीवन का बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। यदि माता पिता का गृहस्थ जीवन सुखी नहीं है तो बच्चा भी सुखी नहीं रह सकता। जिस घर में माता और पिता की आपस में अनबन रहती है, उस घर का बच्चा अपने भावी सामाजिक जीवन में कभी सफल नहीं हो सकता। साधारण घरों में देखा जाता है कि यदि स्त्री और पुरुष का किसी बात पर झगड़ा हो जाए तो उस बात का पता सारे घर वालों को हो जाता है। बच्चों की आँखों के सामने लड़ाई झगड़ा, रूठना, डांटना, डपटना, भूख हड़ताल तथा रोना धोना होता है। इस प्रकार के प्रदर्शन बच्चे के भविष्य के लिए अत्यंत हानिकारक होते हैं। उसके मन में से माता पिता का सम्मान जाता रहता है। ऐसी बातों का एक और भयंकर परिणाम यह होता है कि बच्चा वैवाहिक जीवन को घृणा की दृष्टि से देखने लगता है। ऐसे घर की लड़की अपने भावी जीवन को सदा भय और संदेह की दृष्टि से देखती है। इसी तरह ऐसे घर का लड़का भी बहुत कम अच्छा पति साबित होता है। आपस में लड़ने झगड़ने वाले माता पिता अपने बच्चों को सुसभ्य और अच्छे नागरिक नहीं बना सकते। उन्हें अपने बच्चों से यह आशा नहीं करनी चाहिए कि वे उनका उचित सम्मान करें। बच्चों को समाज का उत्तम सदस्य बनाने के लिए माता पिता को पहले स्वयं उत्तम माता पिता बनना चाहिए। जैसा बीज बोया जाएगा, वैसा ही फल पैदा होगा। लड़ाई झगड़े के अतिरिक्त माता पिता के जीवन में कई और भी ऐसी बातें होती हैं जिसका प्रभाव बच्चे के जीवन पर अदृश्य रूप से पड़ता है। यदि पिता किसी बच्चे को डांट दे और माता उसकी हिमायत लेकर अपने पति से लड़ने लगे तो इस बात का बच्चे और उसके पिता दोनों के लिए दुष्परिणाम निकलता है। इसी तरह यदि माता बच्चे को कभी बुरा भला कह दे और उसे पीट दे, किंतु पिता बच्चे की हिमायत लेने लगे तो भी वही दुष्परिणाम निकलता है। बच्चे के साथ माता और पिता दोनों का व्यवहार समान होना चाहिए। यह बात तो माता पिता के आपसी झगड़ों और मतभेद की रही, किंतु बहुत से घरों में एक और प्रकार का महाभारत मचा रहता है और वह है औरतों का आपस में लड़ाई झगड़ा। जिन घरों में औरतें हर समय आपस में लड़ती झगड़ती रहती हैं, उन घरों के बच्चे भी यही कुछ सीखते हैं। इस प्रकार के वातावरण का प्रभाव लड़कियों पर विशेष रूप से पड़ता है। वे बड़ी होकर ससुराल में उसी प्रकार का व्यवहार करती हैं। यह सिलसिला इसी तरह चलता रहता है। परिणाम यह होता है कि उस घर का सारा पारिवारिक जीवन दुखपूर्ण और कटु हो जाता है। घर वालों के लिए किसी भी समय चैन या सुख की सांस लेना कठिन हो जाता है।
उपरोक्त परिस्थितियों के अतिरिक्त माता पिता के गृहस्थ जीवन में कई अन्य ऐसी बातें होती हैं जिनका प्रभाव बच्चे के मन पर बहुत गहरा पड़ता है और उस प्रभाव का अनुमान लगाना भी कठिन होता है। अपने बच्चों में मेरा और तेरा का भेद माताएँ करती हैं। नन्हे बच्चों को वे सिखाती हैं कि यह तेरा गिलास है, इसे घर में रख, वह उनके बच्चे का है, पड़ा रहने दे। घर में कई बच्चे हुए तो अपने बच्चे के साथ दूसरा व्यवहार, उसे खाने पहनने की वस्तुओं में से अधिक भाग दिया, दूसरे देवरानी जेठानी के बच्चों को कम। अपने बच्चों को प्यार करती हैं, दुलार करती हैं, परंतु उसी जगह खड़े देवरानी जेठानी के बच्चों को दुत्कारती हैं। चारों ओर देखा यदि कोई न हुआ तो मार दिया। देवरानी जेठानी के द्वेष भाव को पूरा करती हैं। कई बच्चे एक साथ खेलते हैं, खाते हैं, कहीं उनमें कुछ खटपट हो गई तो उनकी माताएँ अपने अपने बच्चों का पक्ष लेकर लगी महाभारत करने। घंटों झगड़ा चलता रहा। बच्चों के कोमल हृदय पर इसका गहरा प्रभाव पड़ता है। इस मनोवृत्ति के माता पिता के लड़के आगे चलकर घर में फूट पैदा करने वाले, ज़मीन जायदाद के लिए मुकदमेबाजी करने वाले और भाई की संपत्ति हड़पने वाले बनते हैं। ऐसी लड़कियाँ ब्याह के बाद ससुराल पहुँची नहीं कि सास, जेठानी, ननद के व्यवहार के प्रति लगी पति का कान फूकने। कान फूकते फूकते एक दिन बंटवारा कराकर ही माना। घर में बंटवारा की बात ऐसे ही घर फोड़ स्त्रियों के कारण होती है। वे अपने पति की स्वामिनी बनने की प्रबल इच्छा रखती हैं। उनकी चाह होती है कि पति पर उनका शासन चले। जितना वह कहे, उतना ही उसका पति करे। जिससे उसकी पटती है, उससे पति बोले। जिन जिन से उनकी अनबन है, पति उनको अपना शत्रु स्वीकार करे। यह सब बचपन के बीज हैं, जिन्हें माता पिता ने अपनी मूर्खता से वपन किया। मैं और तुम, मेरा और तेरा, सगा और दूसरा की मनोवृत्ति ही यह सब फल है। मनोविज्ञान ने अबोध हृदयों की गहराइयों में झांकने का प्रयत्न किया है और इस विषय पर काफ़ी प्रकाश डाला है। मनोविज्ञान विशारदों का यह भी मत है कि बच्चे का माता पिता के साथ सोना वांछनीय नहीं है। बच्चे को बचपन से ही अलग सुलाना चाहिए। हमारे घरों में पारिवारिक जीवन कुछ इस ढंग का बन गया है कि बच्चों का संपर्क अधिकतर माता के साथ ही रहता है। पिता बच्चों के साथ अधिक समय तक नहीं रहते। माताओं का पारिवारिक जीवन इतना व्यस्त रहता है कि वे बच्चों की ओर विशेष ध्यान नहीं दे पाती। इसके अतिरिक्त अधिकांश माताओं का अनुभव, मनोवैज्ञानिक ज्ञान और योग्यता बहुत कम होती है, इसलिए वे बच्चों के साथ समझदारी से बर्ताव नहीं करती।
वे बच्चे की देखभाल के काम को भी घर के धंधे की भांति एक व्यवस्था समझती है, किंतु इस प्रकार का बर्ताव बच्चे के लिए एक भारी चोट होती है। जो बच्चा हर घड़ी यह समझने के लिए विवश हो कि वह अपनी माता के लिए एक व्यर्थ का बोझ है और जिस बच्चे की माता प्रसन्नतापूर्वक ना तो उसे कपड़े पहना सकती हो, न दूध पिला सकती हो और न ही कोई अच्छा बर्ताव कर सकती हो, उस बच्चे का जीवन क्या बनेगा? यदि माता बच्चे के साथ अधिकतर व्यवहार इस प्रकार का करती हो तो कभी-कभी उसका बच्चे के प्रति स्नेह प्रदर्शन उसके लिए किसी काम का नहीं। बच्चे के मन में उसके प्रति किए गए दुर्व्यवहार और अन्याय सदा खटकते रहते हैं, इसलिए कभी-कभी का स्नेह प्रदर्शन भी उसके लिए निरर्थक रहेगा। माता के इस प्रकार के व्यवहार का वास्तविक कारण यह होता है कि बच्चे के पालन पोषण और देखभाल का सारा काम उसके कंधों पर डाल दिया जाता है और पिता इस काम में उसका बिल्कुल हाथ नहीं बटाता। पिता यही समझता है और यही कहता भी है कि यह काम केवल माता का है, इसलिए वह पत्नी की इस काम में कोई सहायता नहीं करता। बच्चे की भलाई के संबंध में बहुत कम माता-पिता मिलकर सच्चे दिल से विचार विमर्श करते होंगे। यही कारण है कि बच्चे के प्रति माता और पिता का व्यवहार एक जैसा नहीं होता। बच्चों के संबंध में दोनों के विचार एक जैसे नहीं होते, बल्कि वास्तविक स्थिति यह है कि बच्चों के संबंध में न तो माता के कोई विचार होते हैं न पिता के। जैसा उनके मन में आया बच्चों के साथ वैसा व्यवहार कर दिया। माता और पिता दोनों को ही बच्चे के संबंध में कोई विशेष अनुभव नहीं होता। माता को तो भला थोड़ा बहुत उल्टा सीधा अनुभव प्राप्त हो भी गया, किंतु पिता इस मामले में बिल्कुल कोरा होता है। फिर दोनों के विचारों में साम्य कैसे हो सकता है? जब बच्चों के साथ उचित और स्नेहपूर्ण व्यवहार नहीं होता तो वह अपने आप को माता-पिता पर एक व्यर्थ का बोझ समझने लगता है। बिना सोचे समझे काम करने का हमारा यह ढंग बच्चों के साथ ही नहीं, वरन पारिवारिक जीवन के अन्य क्षेत्रों में भी हम इसी तरह करते हैं। बहुत सी बातें प्राचीन रीति रिवाज के अनुसार चली आती हैं। विवाह इसी तरह होते हैं। पति पत्नी अपनी पूरी सहमति से विवाह संबंध में नहीं बंधते। गृहस्थ जीवन के संबंध में उनकी कोई योजना नहीं होती। तब वे अपने बच्चे के जीवन के संबंध में कोई ठोस योजना कैसे बना सकते हैं? यदि विवाह करते समय युवक और युवती ने अपने सामने कोई आदर्श नहीं रखा तो वे अपने बच्चे के लिए कैसे कोई आदर्श नियत कर सकते हैं?
बच्चा माता पिता दोनों के लिए आनंद और प्रसन्नता का स्रोत होना चाहिए। यदि बच्चा माता को बहुत प्रिय है, किंतु वह पिता को प्रिय नहीं, या कोई बच्चा पिता को बहुत प्रिय है, किंतु माता को पसंद नहीं है तो बच्चे का अस्तित्व उनके लिए आनंद का स्रोत नहीं हो सकता। इसके अतिरिक्त बच्चा सदा माता और पिता दोनों की इच्छा और मर्ज़ी से पैदा होना चाहिए। बिना इच्छा का एवं बिना मांगा हुआ बच्चा कभी माता पिता के उचित स्नेह का पात्र नहीं बन सकता। यदि बच्चे के आगमन के लिए माता या पिता या दोनों तैयार नहीं है या उसके समुचित पालन पोषण और शिक्षण की सामर्थ्य नहीं रखते तो बच्चा पैदा न किया जाए। इस संबंध में एक और बात भी ध्यान देने योग्य है। वह यह कि बहुत सी नवविवाहिता युवतियों के मन में जच्चगी के प्रति भ्रम और त्रास की भावना भरी हुई होती है। वे इस भय के कारण बच्चे के नाम से घबराती हैं। इस भय का कुप्रभाव भी बालकों के मन पर पड़ता है और वे प्रायः भीरु स्वभाव के बनते हैं। यदि स्त्री का स्वास्थ्य ठीक न हो तो उस पर बच्चा पैदा करने और उसका पालन पोषण करने का बोझ उस समय तक कदापि नहीं डालना चाहिए, जब तक कि उसका स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक न हो जाए। कई बार अनचाहा बच्चा पैदा हो जाता है। थोड़ा बड़ा होने पर ऐसे बच्चे को निश्चित रूप से पता चल जाता है कि वह माता पिता की इच्छा के बिना अनचाहे व्यक्ति के रूप में आया है। इससे बच्चे के कोमल मन पर बहुत गहरा धक्का लगता है। हमारे देश में ऐसे अनचाहे बच्चों की संख्या बहुत बड़ी है। लड़कियाँ तो लगभग सारी की सारी अनचाही होती हैं। उन्हें बचपन से ही इस बात का कटु अनुभव होता है, इसलिए वे अपने आप को सदा तुच्छ, हीन और अनिच्छित व्यक्ति मानती हैं। वे अपनी तुच्छता एवं हीनता के कारण को समझ नहीं पाती। स्त्रियों के बहुत से कष्टों और त्रुटियों का मूल कारण यही हीनत्व भावना है। पति पत्नी के जीवन में बच्चे का अस्तित्व बहुत महत्व रखता है। उनके जीवन का महान कर्तव्य बच्चा है। हम बच्चे को महत्व तो देते हैं, किंतु केवल जन्म के समय ही उसे महत्व देकर उत्सव मनाकर अपने कर्तव्य की इतिश्री समझ लेते हैं। उसके बाद उसके व्यक्तित्व में हमें कोई दिलचस्पी नहीं रहती। जिस तरह विवाह के बाद एक से दो हो जाना जीवन में एक बहुत बड़ा और महत्वपूर्ण अवसर होता है, उसी तरह बच्चे का होना जीवन में एक अत्यंत महत्वपूर्ण कदम है। बच्चे का पैदा होना हमारे लिए एक बहुत बड़ी और गंभीर ज़िम्मेदारी लाता है। इस अवसर की हमें हर पहलू से पूरी पूरी तैयारी करनी चाहिए। वैवाहिक एवं गृहस्थ जीवन मनुष्य जीवन की एक कड़ी परीक्षा है। जिस दंपत्ति ने बच्चे को पैदा करके उसे योग्य नागरिक न बनाया, उसे तो पापी और समाजद्रोही ही माना जाए।
जिन माता पिता ने अपनी काम वासना की तृप्ति के लिए बच्चे तो बड़ी संख्या में पैदा कर लिए, लेकिन न तो उनका लालन पालन ठीक ढंग से किया, न पढ़ाया लिखाया, न रहन सहन का ठीक ढंग बताया। उन्हीं माता पिता को मनीषी चाणक्य ने बैरी की संज्ञा देकर उचित ही किया है। माता पिता का संगोपांग प्रभाव बच्चे पर पड़ता है। गर्भ के पहले माता पिता के प्रभाव का वर्णन तो अन्यत्र हो चुका है। गर्भ से जन्म के बाद जो प्रभाव पड़ता है, उसका विचार हम यहाँ करेंगे। इन प्रभावों को हम कभी भागों, शीर्षकों में बांट सकते हैं। पहला माता पिता के रहन सहन का प्रभाव। दूसरा माता पिता के स्वभाव का प्रभाव। तीसरा माता पिता के आचरण का प्रभाव। रहन सहन का प्रभाव। माता पिता जिस ढंग से अपना जीवन यापन करते हैं, उसका गहरा प्रभाव बच्चे पर पड़ता है। वह प्रभाव बहुत गहरा और अमिट होता है। स्वच्छ और पवित्र जीवन बिताने वाले माता पिता के बच्चे स्वच्छ और पवित्र होते हैं। महात्मा गांधी ने सत्य और अहिंसा का पाठ अपनी माता से ही सीखा था। जो माता पिता मांसाहारी होते हैं, उनके बच्चे भी वैसे ही हो जाते हैं। जो लोग गाली और अश्लील शब्द बोलते हैं, उनके बच्चे भी गाली बकने वाले हो जाते हैं। सिनेमा और नाच रंग प्रिय माता पिता के बच्चे भी बचपन से ही यही सब सीख जाते हैं। कई सभ्य परिवार के बच्चे झगड़ा होने पर भी मुँह से गंदे शब्द नहीं निकाल पाते, लेकिन बहुतेरे ऐसे भी हैं जो बात बात में बिना गाली का संपुट लगाए हुए कोई वाक्य उच्चारण नहीं करते। यह उनके माता पिता का प्रभाव ही तो है। एक अंग्रेज़ के बच्चे का खाने पीने का ढंग अपने माता पिता जैसा हो जाता है। वे वस्तुएँ उसे स्वतः रुचिकर लगने लगेंगी जो उसके माता पिता को रुचिकर हैं। पंजाबी के बच्चे का प्रेम रोटी से रहेगा, परंतु बंगाली बच्चा बिना चावल के खा ही न पाएगा। जिसके माता पिता जैसा भोजन जिस ढंग से करते हैं, वैसा ही कमोबेद बच्चा भी करने लगता है। बोलचाल। भाषा का ज्ञान बच्चा अपने माता पिता से ही सबसे अधिक सीखता है, अन्य लोगों से बहुत कम। मेरे घर में एक सज्जन रहते हैं जो आजमगढ़ ज़िले के रहने वाले हैं। उनके एक पाँच छः वर्ष की छोटी बच्ची है। अपनी माँ के साथ चार माह पूर्व वह भी आकर हमारे ही घर में रहने लगी। उसके माता पिता आपस में आजमगढ़ी बोली बोलते हैं। वह लड़की भी उसी ढंग से वैसे ही बोली बोलती है। जब से वह हमारे यहाँ रहने लगी है तो उसके माता पिता को छोड़कर हमारे घर के सभी लोग इस देहाती की बोली बोलते हैं। उस लड़की से भी अपने इधर की बोली में बात करते हैं।
यह भी होता है कि जब वह लड़की आजमगढ़ी भाषा में बोलती है तो घर के लोग उसकी हँसी भी उड़ाते हैं। लेकिन चार महीने के बाद भी हमने देखा कि उस बच्चे की बोली में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। वह धड़ाके से पूर्वी बोली ही बोलती है और उसी में उसका विकास भी होता जा रहा है। बहिराज की बोली समझती तो है, परंतु इससे आजमगढ़ी भाषा के विकास पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इससे यह बात निसंदेह सिद्ध हो जाती है कि बच्चे पर सबसे अधिक प्रभाव माता पिता का पड़ता है। वस्त्र। जिन बच्चों के माँ बाप जिस ढंग का कपड़ा पहनते हैं, उनके बच्चे उसी का धीरे धीरे अनुसरण करने लगते हैं। सूट पैंट वाले अभिभावकों के बच्चे सूट पैंट के आदि बनते हैं। जिनके घरों में धोती पहनी जाती है, उनके बच्चे धोती का इस्तेमाल अवश्य जानेंगे। लड़कियाँ अपनी माँ का अनुसरण करती हैं। जो माता पिता गंदे रहने के आदि होते हैं, सप्ताह तक नहाते नहीं, बिना साफ की हुई धोती पहनते रहते हैं। ढेरों मैल उनके शरीर पर चिपकी रहती है। उनके बच्चे भी उन्हीं का स्वरूप बनने लगते हैं। उन्हें गोदी में उठाने को जी न चाहेगा, कपड़ों से दुर्गंध आएगी, नाक बहती रहेगी, हाथ पैरों में मैल चिपकी होती है, उन्हें गंदगी से घृणा नहीं होती। माता पिता के स्वभाव का प्रभाव। हर व्यक्ति का स्वभाव एक दूसरे से भिन्न होता है। कोई सहनशील और शांत स्वभाव का होता है। चार बात यदि किसी ने कह दी तो चुपचाप सहन कर गए, उलटकर उत्तर ही न दिया, बला टल गई। इसके विपरीत ऐसे भी व्यक्ति होते हैं जो हवा से लड़ा करते हैं। उनकी निगाह में सारी दुनिया उनसे झगड़े के लिए कमर कसे रहती है। हर मिलने वाला उनका शत्रु बन जाता है। यदि कहीं नौकरी की तो अफसर खराब, बापू पक्षपाती, खेती किए तो सभी मेड़ के किनारे के खेत वाले उनके दुश्मन, आए दिन पेशी और मुकदमा ठना रहता है। खोज खोज कर दूसरों से झगड़ा करने का उनका स्वभाव होता है। इन दोनों स्वभाव वालों के बच्चों में आप इनके माता पिता के गुणों को पावेंगे। कुछ माताएँ बड़ी सहनशील, शीलवती, परंतु कुछ मंथरा जैसी। इनके बच्चे अपने माता पिता के स्वभाव को धारण करते हैं। चिड़चिड़े और झगड़ालू स्वभाव वालों के बच्चे भी चिड़चिड़े और झगड़ालू हो जाते हैं। क्रोधी, स्वार्थी, कंजूस लोगों के बच्चे भी बात बात में आँखें लाल पीली करने लगते हैं। दुनिया जहन्नुम में चली जाए, उनका तो अपना मतलब सिद्ध होना चाहिए। चमड़ी चली जाए, परंतु एक पैसा न निकलेगा। प्राय ऐसों के बच्चों को देखा गया है कि खाने पीने की चीज़ रखे रहेंगे, कोई लाख मांगे, परंतु एक रत्ती भर दूसरे के हाथ पर रखने को तैयार न होंगे। परंतु स्वाभिमानी लोगों के बच्चे भी वैसे नहीं होते। किसी के पास कुछ भी हो, उस ओर देखेंगे नहीं।
कोई कुछ खाने पीने की मिठाई दे दे तो नहीं लेंगे। हमारे विद्यालय के संस्कृत अध्यापक का बच्चा अभी तीन चार साल का है। मैं कभी कभी उसे दो चार पैसे देने की चेष्टा करता हूँ तो वह नहीं लेता। यदि हमारे संघ के लोग समझाने लगते कि ले लो बेटा, प्रिंसिपल साहब दे रहे हैं तो वह तुरंत भागकर घर में घुस जाता है। बच्चों को मिठाई बड़ी प्रिय होती है। यदि खाने पीने के अवसर पर कभी उसको मिठाई आदि भी दी तो नहीं लेता। किसी को कुछ खाते पीते देखेगा तो वहाँ जाएगा ही नहीं। उसका यह स्वभाव उसके माता पिता से मिला है। उसकी माता दिन भर अपने काम में तल्लीन रहती है, किसी से कोई सरोकार नहीं। पिता चाहे भूखों मर जाए मगर ट्यूशन नहीं करते। दूसरों से मांगने में बड़ा संकोच। यदि कभी अपने वेतन से ही कुछ एडवांस लेने की ज़रूरत पड़ी तो बिल्कुल एकांत में खड़े संकोच के साथ आकर कहेंगे। माता पिता के आचरण का प्रभाव। आचरण का अनुकरण बच्चा बहुत सूक्ष्मता से करता है। सदाचारी, चरित्रवान का बच्चा विरल ही दुराचारी निकलेगा। मनोवैज्ञानिकों ने इसकी बड़ी खोज की है। इंग्लैंड की रॉयल सोसाइटी के अधिकांश सदस्य उच्च वंश के थे। सदाचार और चरित्र की छाप बच्चे पर उपदेश से नहीं, वरन आचरण से पड़ती है। चरित्रवान माता पिता अपनी मूक भाषा से बच्चे पर इतना गहरा प्रभाव डाल देते हैं कि वह भीष्म की तरह दृढ़ बन जाता है। कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी उसका मन परधन, पर स्त्री, पर संपत्ति की ओर नहीं जाता। दुराचारी, झूठे, लफंगे और बात बात में झूठ बोलने वाले माता पिता के बच्चे में अच्छे बुरे जिस आचरण की नींव डाल देते हैं, जिन गुणों और अवगुणों को उसमें समावेशित कर देते हैं, उसी आधार पर बच्चे का जीवन रूपी भवन निर्मित होता रहता है। इसलिए बच्चे को जन्म देने के साथ साथ ही माता पिता का यह कर्तव्य हो जाता है कि वे अपने बच्चे को जिस स्वभाव और आचरण का बनाना चाहते हैं, स्वयं वैसा करने लगे। माँ बाप बच्चे के लिए दर्पण का काम करते हैं, वह अपना स्वरूप उन्हीं में देखता रहता है। जैसा उनका स्वभाव रहन सहन और आचरण होता है, उसी की सूक्ष्म छाप बच्चे पर पड़ती रहती है। बचपन से ये प्रभाव जीवन पर्यंत नष्ट नहीं होते। मैडम मॉन्टेसरी ने अपने परीक्षण में यह सिद्ध कर दिया है कि बच्चे के प्रारंभिक छः सालों में भी तीन साल बड़े महत्वपूर्ण होते हैं। इन वर्षों में वह जो कुछ सीख लेता है, अपने शेष जीवन में वह उसी का विकास करता है।